Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. तो आज है Saraswati puja और वैलेंटाइंस डे भी। थोड़ा मेकअप कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं थोड़ा हम्म, कैसा है। अभी मैं रेडी हो रही हूँ और अब हम जाने वाले हैं कॉलेज।
तो पहले टिकलू को रेडी करते हैं, उसके बाद मैं रेडी होती हूँ। ये साड़ी काफ़ी सुंदर है वैसे। तो यह है मेरा फाइनल लुक, बताओ मैं कैसे लग रही हूँ। और यह है टिकलू की फ्रेंड, काफ़ी सुंदर लग रही थी वो भी। रेडी हो जाने के बाद अब हमें जाना है कॉलेज। तो हम कॉलेज पहुंच गए। हम लेट ही हो गए हर बार की तरह, इसीलिए ज़्यादा फ़ोटोज़ और वीडियोज़ यहाँ पर नहीं कर पाए। और वैसे भी कॉलेज में बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, इसलिए हमने सोचा था कि कहीं और पे चलेंगे और वहाँ पे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़े घूमे कि कोई अच्छी जगह मिल जाए। तो आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो गई थी और साथ चारों तरफ लड़कियाँ फ़ोटो खींचने और वीडियो बनाने में व्यस्त हो गई थी। तो हाँ, तो हमने सोचा कि थोड़ा सरस्वती माँ की भी थोड़ी पूजा कर लिया जाए। मैंने घर में किया था लेकिन यहाँ भी कर लेती हूँ एक बार। और वैसे आज भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, मुझे लगा नहीं था इतनी गर्मी होगी, लेकिन हाँ काफ़ी थी आज। यहाँ गर्मी की वजह से मेरा मूड थोड़ा ख़राब हो गया था क्योंकि मैं आज बाल खोल के आई थी, तो मुझे थोड़ी गर्मी ज़्यादा लग रही थी आज। पूजा करने के बाद और फ़ोटोज़ थोड़े से क्लिक करने के बाद हमने सोचा कि अब हमें अपने लोकेशन पे चलना चाहिए ताकि वहाँ पे हम जाके जल्द से जल्द फ़ोटोज़ खींच पाए, क्योंकि अभी हमें बस में जाना होगा। तो बस में तो आज बहुत ही ज़्यादा जाम होने लगने वाला है क्योंकि आज है पूजा और वेलेंटाइंस डे भी, तो आज तो बहुत ही ज़्यादा जाम होगा। तो इसीलिए हमें हमने सोचा कि जल्द से जल्द जाएं ताकि हम जल्दी आ भी। तो हमारे साथ जाएंगे अभी मेरे ये सारे दोस्त, तो चलिए चलते हैं। मैं बस के लिए बहुत देर रुकने के बाद आखिरकार एक बस मिली जो बहुत ही ज़्यादा फुल थी, लेकिन हम फिर भी चढ़ गए क्योंकि देर हो जाएगी नहीं तो। ये अवस्था तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई थी यहाँ पे, किसी तरह से हम बस में घुसे थे और बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, सांस लेने की भी जगह नहीं थी, इतनी ज़्यादा भीड़। आखिरकार हम अपने लोकेशन पर पहुँच गए, लेकिन यहाँ भी लंबी लाइन लगी हुई थी टिकट के लिए, और इसीलिए हमने सोचा कि हम आ, किसी और लोकेशन पे चलते हैं जहाँ पे थोड़ी कम भीड़ होगी। लेकिन जब हम बस चले थे तो क्योंकि जो फ्रेंड थी उसका पर्स मतलब गिर गया था, तभी किसी ने उठा के शायद सारे पैसे उसने ले लिए थे, तो उसका पर्स खाली पड़ा हुआ था नीचे। तो आखिरकार हमने एंट्री की। तो अभी तीन बज रहे हैं, तो सनलाइट भी थोड़ी थोड़ी कम होने लगी है, तो हमें जल्द से जल्द फ़ोटोज़ खींचने पड़ेंगे ताकि क्वालिटी अच्छी आए। तो हम बस चल ही रहे थे और मतलब इस प्लेस में भी मैं पहली बार आई हूँ क्योंकि ये अभी न्यू न्यू खुला है Guwahati में। तो हम थोड़ा मतलब प्लेस देख रहे थे कि किस जगह पे मतलब अच्छा होगा और थोड़ा रेस्ट भी लेना पड़ेगा अभी क्योंकि हमारे पैर पूरी तरह से दुख गए हैं। जब हम बस में आए थे तो मेरे भी बाल बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गए थे भीड़ की वजह से। कि मुझे पहले अपने बाल थोड़े सेट कर लेने चाहिए तो उसके बाद ही मैं फ़ोटो खींचूंगी। तो हम एक जगह पे पहले बैठने के लिए प्लेसेस ढूंढ रहे थे कि कहाँ पे अच्छा होगा। तो ऐसे ही हम थोड़ी देर घूमे, थोड़ा रेस्ट कर लें, उसके बाद फ़ोटोज़ लेंगे। हम जहाँ पर बैठे थे वहाँ पे तो काफ़ी सारे कपल्स भी हमें देखने को मिले क्योंकि आज वेलेंटाइंस डे है, तो हाँ कपल्स तो देखने को मिलेंगे ही। इतने सारे कपल्स एक ही जगह पे।
इस कपल ने तो कलर भी मैच कर लिए हैं। तो यहाँ पे नेहा मेरे थोड़े बाल सेट कर रही थी क्योंकि मेरे बाल जो मैं घर में अच्छे से सेट करके आई थी, बस में पूरी तरह से ख़राब हो गए थे, इसीलिए मुझे यहीं पे अपने सारे बाल फिर से मतलब खोल के ठीक करने पड़े। मतलब नेहा मेरी मदद कर रही है। तो हो जाने के बाद हम एक प्लेस पे गए जहाँ पे बहुत ही सुंदर सा लोकेशन हमें मिला। फूल भी थे और बैकग्राउंड भी काफ़ी सुंदर था। तो यहाँ पे हमने थोड़ा वीडियो किए, बहुत सारे लग गए थे। हम सात जन थे शायद, तो यहाँ पे हमें वीडियो बनाने में काफ़ी समय लग गया। तो खींचने के बाद हमने सोचा कि थोड़ा आसपास देख ले कि और क्या क्या प्लेसेस है। लोकेशन तो काफ़ी अच्छा था, लेकिन यहाँ नीचे जाने के लिए काफ़ी सारी सीढ़ियाँ के दोस्तों जाना चाहते थे तो हमें जाना पड़ा। वैसे भी मैंने आज हील नहीं पहना, लेकिन उन लोगों ने हील पहना था आज। नीचे जाने के लिए काफ़ी सारी सीढ़ियाँ थी। मेरी अवस्था तो अभी से ख़राब हो गई थी क्योंकि इतनी सारी सीढ़ियाँ जो थी। तो गए हैं तो हमें थोड़ा प्लेस तो देखना ही पड़ेगा, तो इसीलिए हम थोड़े धीरे धीरे करके ही हम चल रहे थे ताकि कोई गिरे ना आज। हाँ, वैसे ही हम धीरे धीरे करके सारी सीढ़ियाँ पार करके आखिरकार उस लोकेशन पे पहुँच गए। वैसे लोकेशन काफ़ी ज़्यादा सुंदर था, लेकिन फ़ोटो खींचने के लिए ठीक नहीं था, लेकिन हाँ रियल में काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। कैमरा में इतना अच्छा नहीं लगता। नॉर्मल डेज़ में ही मैं प्रेफर करूँगी कि आप लोग यहाँ आएँ, क्योंकि नहीं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। मैंने सोचा कि एक वीडियो बना लिया जाए हम सबकी, मैं एक कैंडिडेट क्लिक कर लो, लेकिन मैं तो ख़राब ही लग रही थी वहाँ पे। बाद थोड़ा थोड़ा अंधेरा होने लगा था और पाँच भी बज गए थे, तो हमें बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही थी क्योंकि हमने सुबह से किसी ने भी कुछ नहीं खाया था। हमने सोचा कि अभी यहाँ से निकल जाते हैं, किसी कैफ़े में चलते हैं। पता था कि कैफ़ेज़ में आज काफ़ी ज़्यादा भीड़ होगी, इसलिए हम अपनी लोकेशन से जल्दी निकले। अब हम पार्क से निकलने वाले हैं। निकलने के रास्ते में भी काफ़ी ज़्यादा जाम है क्योंकि लोग अभी भी मतलब एंट्री कर रहे हैं पार्क में। बहुत भीड़ थी, इसलिए हमें निकलने में भी काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन हम किसी तरह निकल गए वहाँ से। वहाँ से निकलने के बाद हम बस चल रहे हैं क्योंकि कैफ़े यहाँ से काफ़ी मतलब इतनी भी दूर नहीं है, लेकिन हील में तो वो काफ़ी ज़्यादा दूर लगेगी। मैंने काफ़ी आज चला हम सबने, मेरे पैर की अवस्था तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी आज, क्योंकि साड़ी में इतनी देर चलना मतलब मेरे बस के तो बात नहीं है। इतनी देर चलने के बाद इतनी भूख लग रही थी हमें, लेकिन जिस कैफ़े में जाना चाहते थे वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, तो हमें जगह नहीं मिली। जगह होती अगर हम तीन जन होते, लेकिन वहाँ पे हम सात जन थे, इसलिए हमें जगह नहीं मिली। तो सारे कैफ़े फुल थे, तो हमने सोचा कि अब क्या किया जाए। बहुत ज़्यादा भूख भी लगी हुई थी और कैफ़ेज़ भी फुल थे, कुछ भी नहीं सोच पा रहे थे कि क्या किया जाए। और इतनी ज़्यादा मतलब थकान भी हो रही थी मुझे कि मतलब मैं क्या बोलूँ, मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गई थी तब।
और हमने सोचा कि अभी तो कुछ कर भी नहीं सकते हम तो किसी कैफ़े में तो हम जा नहीं सकते तो हमने सोचा कि हम स्ट्रीट फ़ूड ही आज खा लेते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही थी। कैफ़े में जाना चाहती थी ताकि मैं आराम से बैठ के खाना खा सकूँ। स्ट्रीट फ़ूड का यही यहाँ पे मतलब बैठने की जगह नहीं होती तो मतलब खड़े खड़े ही मतलब खाना पड़ता है, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। मेरे पैर भी दुख रहे थे काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए मुझे थोड़ा मतलब दिक्कत भी हो रहा था। हम सबको मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी मतलब खड़े होके, साड़ी पहन के, हील्स पहन के वहाँ पे मतलब खड़े खड़े खाना खाना। लेकिन बाद में हमें बैठने के लिए जगह मिली तो उसके बाद बैठ के ही हमने खाना खाया। मुझे भी कैफ़े में खाना खाना था, लेकिन क्या कर सकते हैं। तो हम सब लड़कियों ने यहीं पे मतलब खाना खा खाया और उसके बाद हम सीधा बस में चढ़े। बस में भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी, लेकिन हम किसी तरह चढ़ गए और उसके बाद बस से उतरे और हमने रिक्शा ली। अब हम डायरेक्ट घर ही जाने वाला है। मैं तो बहुत ही ज़्यादा थक गई हूँ आज, बिल्कुल मतलब पैर भी इतने दुख गए हैं, मतलब क्या बोलूँ। तो आप लोगों का Saraswati puja या वेलेंटाइंस डे बोलो कैसा गया, आप लोग कमेंट करके बताएं। मेरा तो आप लोग को पता ही है, ठीक ठाक ही मैं बोल सकती हूँ। तो नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।